जटाटवी गलज्वला प्रवाह पावितस्थले गले वलंब लंबिताम भुजंग तुंग मालिकाम है। तो जटाओं से है जिनके जल प्रवाह माते गंग का गले में जिनके सज रहा है हार विष भुजंग का डमड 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 डमरू। भारतवर्ष के प्रत्येक कंठ में वो स्तुति जानी चाहिए।
Mahashivratri, उस पर कुछ खास कर रहे हैं।
पूरे शिव तांडव स्तोत्र का सरल हिंदी में भावानुवाद उसी बहर में। Mahashivratri वो दिवस है कि जहां अलगाव भी लगाव में रूपांतरित हो गया। उनका स्वयं का वाहन जो है वो नंदी है, जो मातेश्वरी पार्वती के वाहन सिंह का, सिंह जो है मातेश्वरी पार्वती का वाहन वो नंदी का विरोधी है, नंदी उनके लिए भोजन है। फिर उनके जो छोटे पुत्र हैं भगवान श्री गणेश, उनका वाहन मूषक है, तो बड़े पुत्र जो हैं वो कार्तिकेय, उनका वाहन मोर है। और गले में जो सांप डले हुए हैं,
ये चमत्कार और बाबाओं का जो चमत्कार है या पंडालों में जो चमत्कार है वो क्या समान है या उस पर आपका अलग कोई दृष्टि?
हमारी सीमित दृष्टि के सामने जब असीमित दृश्य आ जाता है तो चमत्कार की श्रेणी में आता है।
नमस्कार दोस्तों, बहुत ही जानी पहचानी शख्सियत इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। मौका बहुत खास है। भगवान शिव की भक्ति करते भी आपने जाने माने अभिनेता Ashutosh Rana को देखा है। उनकी शिव भक्ति, Mahashivratri पर उनका एक नया प्रयास, ये बहुत चर्चा में है, काफी लोग इंतजार कर रहे हैं और बहुत सारी चीजें जो हैं आप खुद आशुतोष जी के सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी देख पा रहे हैं। तो उनका ये नया प्रयास क्या है, Mahashivratri पर वो क्या खास करने वाले हैं, इस पर सारी एक्सक्लूसिव बातचीत जो है Amar Ujala डॉट कॉम के जरिए हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आशुतोष जी, सबसे पहले Amar Ujala डॉट कॉम पर आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Mahashivratri, उस पर कुछ खास कर रहे हैं, आपके सोशल मीडिया हैंडल्स पर हम देख रहे हैं कि आप लगातार कुछ नई पोस्ट कर रहे हैं कि इंतज़ार की घड़ियां खत्म हुई। क्या आप करने वाले हैं, क्या मकसद रहा है, थोड़ा सा जानकारी दें।
देखिए, पिछले वर्ष हमने जो रावण द्वारा विरचित जो शिव तांडव स्तोत्र है, जो कई युगों की यात्रा करके संस्कृत में लगातार चला आ रहा है और भाषा के ज्ञान की कमी के कारण या ये कहें कि संस्कृत के उच्चारण के कारण इतने अद्भुत और शक्तिशाली जो शिव स्तुति है, जिसमें उनके श्रृंगार, उनके सौंदर्य का वर्णन त्रिलोक विजेता रावण ने किया था, जो परम शिव भक्त थे, क्योंकि रावण को जो कुछ भी मिला है वो देवाधिदेव महादेव की आराधना करके और उनकी तपस्या करके, उनकी भक्ति के माध्यम से ही उनको वो शक्ति प्राप्त हुई है। तो जो जटाटवी गलज्वला प्रवाह पावितस्थले गले वलंब लंबिताम भुजंग तुंग मालिकाम डमड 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 मन्नु नाड मड मरवयम चकार चंड तांडवम तनोतु न शिव शिवम वाली वो पूरी स्तुति है। तो पिछले वर्ष इसके मेरा मन था कि इतनी अद्भुत वो रचना है और इतनी अद्भुत स्तुति है कि वो भारतवर्ष के प्रत्येक कंठ में वो स्तुति जानी चाहिए, जो कि भाषा के अवरोध के कारण आ, सिर्फ उसको वही लोग गा पाते थे जिनके उच्चारण या भाषा के ऊपर जिनकी पकड़ थी। तो मन में आया कि इसका सरल भावानुवाद हिंदी भाषा में किया जाए, उसी बहर में जो तांडव की बहर है उसी बहर में भावानुवाद किया जाए।
जी।
तो पिछले वर्ष इसके पांच श्लोक के भावानुवाद किए थे, और लेकिन ये है तकरीबन सोलह सत्रह श्लोक का जिसमें है। तो पांच किया था तो वो तमाम शिव अनुरागियों को बहुत पसंद आया, उनको बहुत सुख मिला उसको सुन के, और सब इष्ट मित्रों ने, प्रशंसकों ने और शिव भक्तों ने ये कहा कि इसको पूरे शिव तांडव स्तोत्र को हिंदी में सरल भावानुवाद इसका आना चाहिए। तो प्रिय आलोक श्रीवास्तव, जिन्होंने पहले पांच श्लोक भी किए थे, उन्होंने ही पूरा भावानुवाद किया और इस Mahashivratri पर पूरे शिव तांडव स्तोत्र का सरल हिंदी में भावानुवाद उसी बहर में, जिस बहर में वो पढ़ा जाता जाता है तांडव की बहर में, वो हम Mahashivratri पर देवाधिदेव महादेव के श्री चरणों में सब प्रेम समर्पित कर रहे हैं, हम सबके कल्याण की कामना के साथ।
आशुतोष जी, ये तो अभी मैं देख रहा हूँ कि यूट्यूब या सोशल मीडिया, इसका इस्तेमाल क्या नेता क्या अभिनेता सभी लोग कर रहे हैं। अब आप खुद अपने एक चैनल के साथ में आ रहे हैं, डिजिटल मीडिया में एक तरीके से आपका ये औपचारिक पदार्पण भी है, इस पर मैं बात करूंगा। लेकिन जब मैं बात कर रहा हूं तो दर्शक निश्चित तौर पर चाह रहे होंगे कि भाई ठीक है, पूरा आपके चैनल पर जाकर सुन लेंगे, ज़रा दो लाइन यहाँ भी सुना दीजिए।
नहीं, बिल्कुल सुनाएंगे, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि Mahashivratri के पावन पर्व पर सुबह सात बजे से उसे हमारा जो यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है Panchtantra One, उसके ऊपर आपको पूरा लाइव वो दिन भर चलेगा, क्योंकि वो तो शिवरात्रि है जब शिव और शक्ति दोनों जो द्वैत के सिद्धांत को समाप्त करते हुए वो अद्वैत में रूपांतरित हुए। वो Mahashivratri वो दिवस है जब प्रलयकारी लयकारी हो गया। Mahashivratri वो दिवस है जब वैरागी अनुरागी हो गए। Mahashivratri वो दिवस है कि जहां अलगाव भी लगाव में रूपांतरित हो गया। तो देवाधिदेव महादेव और मातेश्वरी पार्वती, इन दोनों के विवाह बंधन का वो दिन है जब शिव और शक्ति अपनी अपनी प्रकृतियों को, क्योंकि जुड़ना प्रकृति का निशान का प्रमाण है और लड़ना विकृति का प्रमाण होता है। तो ये जो जुड़ाव की दास्तान है, जो Mahashivratri हमारे भारतवर्ष में और सनातन धर्म में Mahashivratri का बड़ा विशेष महत्व है और इस दिन किसी भी किस्म का मुहूर्त नहीं देखा जाता है। तो ये जो स्तुति है, ये जो वंदना है, Panchtantra One पर हम Mahashivratri के दिन पूरे सुबह से उसको सात बजे से Panchtantra One पर हम लाएंगे। और मैं चाहूँगा कि आप सबके माध्यम से भी कि वो एक यूट्यूब चैनल है जहाँ पे क्या है कि हम जिस अभिव्यक्ति के माध्यम में हैं, सिनेमा हमारा व्यवसाय है, तो सिनेमा पे कथानक और किरदार के ऊपर हमारा नियंत्रण नहीं होता है। जो बात हम कहना चाहते हैं वो हम सिर्फ वही कह सकते हैं जो फिल्में या जिस किस्म के किरदार हमें ऑफर हो रहे हैं, उन किरदारों में से जो उचित लगे उन किरदारों को हम चुन लेते हैं। लेकिन दूसरा माध्यम मुझ जैसे व्यक्ति का, क्योंकि मेरा ये मानना है कि समाज से यदि आपको मिलता है तो उसे आपको समाज को लौटाना चाहिए।
जी।
हम और आप सब परस्पर निर्भरता के सिद्धांत पर ही ये पूरा जगत खड़ा हुआ है। तो समाज से हमें मिला, गुरुजनों से हमें मिला, इष्ट मित्रों से हमें मिला, तो हमें भी उसे लौटाना चाहिए। तो उसी श्रृंखला में ये प्रयास किया कि एक तो माध्यम होता है लेखन, तो लेखन की श्रृंखला में हमारी दो किताबें राम राज्य और मौन मुस्कान की मार, इसका भरपूर पाठकों के द्वारा उन्होंने बहुत सराहा, बहुत आशीर्वाद दिया और बहुत अच्छी लगी। और दूसरा डिजिटल यूट्यूब चैनल के माध्यम से जो बात हम कहना चाहते हैं या जिस किस्म का हमारा अपना सोच और हमको लगता है कि हमें अपनी दृष्टि से उस बात को इस सृष्टि के सामने जो परमात्मा ने हमको और आपको सबको प्रदान की है प्रस्तुत करना चाहिए। तो उसी दिशा में ये प्रयास किया गया कि Panchtantra One को बनाया जाए। तो मेरा ये मानना है कि दो पंक्तियां तो मैं आपको सुनाऊंगा, लेकिन पूरे शिव स्तुति का आपको वहाँ पे, क्योंकि आलोक ने बहुत अच्छा लिखा है और उसको अगर आप सुनेंगे तो ज़्यादा हमें सुखद मिलेगा। तो जैसे अब जटा टवी गलज्वला प्रवाह पावितस्थले गले वलंब लंबिताम भुजंग तुंग मालिकाम है, तो जटाओं से है जिनके जल प्रवाह माते गंग का गले में जिनके सज रहा है हार विष भुजंग का डमड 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 डमरू कह रहा शिव है शिवम तरल अनल गगन पवन धरा धरा शिव है शिवम। ये जो उसमें उसी बहर के साथ और उसी उन्हीं संस्कृत निष्ठ शब्दों का हिंदी में भावानुवाद जो प्रिय आलोक ने देवाधिदेव महादेव की अनुपम कृपा से जो संपन्न हुआ है, तो मुझे लगता है कि ये अपने आप में हमें करते हुए, हमें पढ़ते हुए और हमें साझा करते हुए सुख और संतोष की प्राप्ति हुई। तो मेरा पूरा विश्वास है कि परम पूज्य गुरुदेव भगवान दद्दा जी की कृपा से आपको भी सुनते हुए और पढ़ते हुए परम संतोष प्राप्त होगा।
शिव और आपकी शिव उपासना, इसके विषय में काफ़ी तस्वीरें, काफ़ी वीडियोस देखे गए। आपके गुरुदेव परम पूज्य पंडित देव प्रभाकर जी शास्त्री, वो यज्ञ भी काफ़ी करते रहे, पार्थिव शिवलिंग निर्माण और इन सारे कार्यों में भी। तो आप Mahashivratri का जो समय है, मैं चाहूँगा कि अपने उन अनुभवों के बारे में, अपने व्यक्तित्व के उस पहलू के बारे में भी थोड़ा सा बताएं कि यज्ञ की दृष्टि से या आध्यात्म की दृष्टि से अब किस तरीके के कार्यों में आप आगे बढ़ रहे हैं, खासतौर पर तब जब आपके गुरुदेव ब्रह्मलीन हो चुके हैं, तो उसके बाद किस तरह से इन यज्ञों को आगे बढ़ाया जा रहा है।
देखिए, ये मैं परम सौभाग्यशाली हूँ कि मेरे परम पूज्य गुरुदेव, जिनको हम सब लोग प्रेम से दद्दा जी कहते थे या कहते हैं, जो 2020 में ब्रह्मलीन हो गए, लेकिन जो परम पूज्य दद्दा जी से चेतनाएं जो होती हैं वो जगत में आने के लिए होती हैं, वो जाने के लिए नहीं होती। इनके पास सिर्फ एंट्री है। तो वो भले ही स्थूल रूप से हमारे और आपके सामने ना हो, लेकिन सूक्ष्म रूप से वो सदैव मौजूद रहते हैं। तो उन्नीस सौ चौरासी में, 1984 में मैं उनकी, उनके कृपा क्षेत्र में मैं आ गया था और तब से लगातार निरंतर उनके कृपा क्षेत्र में, उनके निर्देशन में हमारे मार्ग भी वही थे, मार्गी भी वही थे और हमारी मंजिल भी वही थे। हमने तो सिर्फ इस यात्रा का उनके कंधे पर या उनकी गोद में बैठकर आनंद उठाया है। तो जो कुछ भी आप हमारे पास देख रहे हैं, तो पूरे देश भर में परम पूज्य दद्दा पार्थिव शिवलिंगों का निर्माण उन्होंने करवाया। मतलब रामेश्वरम से लेके मुंबई, दिल्ली, आपका इलाहाबाद, वृंदावन, कानपुर, उज्जैन, इन तमाम जगहों पे, मतलब बड़े-बड़े महानगरों से लेके छोटे-छोटे गांव तक में उन्होंने अपने पूरे जीवन में 131 बार सवा करोड़ पार्थिव शिवलिंग निर्माण महारुद्र यज्ञ का आयोजन किया।
जी, उज्जैन में भी बड़ा यज्ञ, जी, हम्म,
मतलब 7 दिन में आपको संकल्पित होकर सवा करोड़ पार्थिव शिवलिंग बनाने हैं, यानी एक दिन में 18 लाख शिवलिंग बनने चाहिए।
जी
तो ये धनबल से नहीं होता, ये जनबल से ही संपन्न होता है। तो 131 यज्ञों में से मैं 130 यज्ञों में शामिल रहा। तकरीबन उन्होंने 6 अरब के लगभग, 6 अरब के ऊपर उन्होंने शिवलिंगों का निर्माण किया इन 131 यज्ञों में। यानी भारत की आबादी अगर 150 करोड़ है तो उससे हर व्यक्ति के हिसाब से 4 गुना, तो यानी हर व्यक्ति के 4 शिवलिंग। तो जैसे परम पूज्य शंकराचार्य जी ने, आदि शंकराचार्य जी ने 12 ज्योतिर्लिंगों से इस पूरे के पूरे देश को बांध दिया था, और वैसे ही और हर हर महादेव का नारा लगाया था, वैसे ही परम पूज्य दद्दा जी ने पूरे देश भर में 6 अरब के ऊपर, मतलब हर व्यक्ति के नाम से तकरीबन 4 शिवलिंगों का निर्माण अगर उन्होंने किया है, तो हर हर महादेव के नाद को उन्होंने घर घर महादेव में रूपांतरित कर दिया है।
जी।
और इस पूरी प्रक्रिया में मुझे लगा चूँकि संसारी आदमी हूँ तो मेरा ये मानना है कि यदि आप देवाधिदेव महादेव का निर्माण करते हैं तो वो आपका निर्माण करते हैं।
जी।
यदि आप उनका अभिषेक करते हैं तो वो आपका अभिषेक करते हैं। यदि आप उनको सर पे धारण करते हैं तो वो आपको सर पे धारण करते हैं। अगर आप उनके निर्माण के लिए अपने इष्ट मित्रों को आमंत्रित करते हैं तो वो आपके निर्माण के लिए अपने इष्ट मित्रों को आमंत्रित करेंगे। तो जब आपके द्वारा निर्मित मिट्टी से महादेव हो जाते हैं तो फिर उनके द्वारा निर्मित आप मानव से कहीं ना कहीं आप ऊपर की अवस्था में आ जाते हैं। तो मेरा यह मानना है और मेरा अखंड विश्वास है कि शिव तो वो है कि जिसने बना दिया वो उसी के हो गए, और जहाँ बना दिया वहीं के हो गए। अगर आप इनको पीपल के पेड़ के नीचे बना दें तो वो पिंपलेश्वर महादेव हो जाते हैं। अगर आप उनको नदी के किनारे बना दें तो वो नदेश्वर महादेव हो जाते हैं। यदि आप उनको पर्वत के किनारे बना दें तो वो पर्वतेश्वर महादेव हो जाते हैं, है ना।
कंकरेश्वर भी सुना है हमने तो, हर तरीके से महादेव का नाम। जी।
राना राम ने बनाया तो वो रामेश्वरम हो गए, प्रवीण बना दें तो वो प्रवीणेश्वर महादेव हो जाएँगे।
जी।
तो जिसने बनाया वो उसी के हो गए और जहाँ बनाया वो वहीं के हो गए।
वही।
तो ऐसे औगणनाथ हैं वो।
जी।
तो उनके जैसा तो ये कहा ही जाता है कि शिव समान दाता नहीं, विपद निवारण हार, और लज्जा मोरी राखियो नंदी के असवार। तो अगर आप उनके पूरे के पूरे स्वरूप को देखेंगे, देवाधिदेव महादेव के पूरे स्वरूप को, तो आपको लगेगा कि वो आम व्यक्ति का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं कि जैसे धूल धूसरित हैं, जो भस्म उनके शरीर के ऊपर लगी हुई है, जो उनके गले में पता लगा के सांप है, बिच्छू है, जिनको जो उनका आभूषण है, श्रृंगार है।
जी।
तो ऐसी ही तमाम बाधाएँ भी आम आदमी के जीवन में कहीं ना कहीं होती हैं। मातेश्वरी गंगा उनके सर से गिर रही हैं तो आप कहेंगे कि जल गिर रहा है, पानी गिर रहा है। तो ऐसे ही आम आदमी भी जब श्रम के लिए निकलता है, श्रम से वो शिव की तरफ निकलता है, तो उसके भी माथे पर लगातार निरंतर पसीना चुचुआता रहता है। और आप देखें तो लेकिन इस सब बाधाओं के बाद भी उसके माथे, उनके जैसे उनके माथे पर चंद्रमा है, यानी ऐसे ही आम आदमी के माथे पर कहीं ना कहीं वो शीतलता, शांति और एक सौंदर्य की कामना होती है कि तमाम श्रम के बाद भी हमारी जो कामना है, हमारी जो इच्छा है या जिसके लिए हम उद्यम कर रहे हैं, वो शीतलता के लिए कर रहे हैं, उस शांति के लिए कर रहे हैं, उस सौंदर्य के लिए कर रहे हैं, उस शशि के लिए कर रहे हैं। तो शशिधर कहलाते हैं। इस नाते अगर आप देखेंगे फिर तमाम विसंगतियां उनके इर्द गिर्द हैं।
उनका स्वयं का वाहन जो है वो नंदी है, जो मातेश्वरी पार्वती के वाहन सिंह का, सिंह जो है मातेश्वरी पार्वती का वाहन वो नंदी का विरोधी है, नंदी उनके लिए भोजन है। फिर उनके जो छोटे पुत्र हैं भगवान श्री गणेश, उनका वाहन मूषक है, तो बड़े पुत्र जो हैं वो कार्तिकेय, उनका वाहन मोर है। और गले में जो सांप डले हुए हैं वो ये सब एक दूसरे के परस्पर विरोधी हैं। लेकिन जब शिव उपस्थित होते हैं तो ये तमाम विसंगतियां भी संगति में रूपांतरित होने के लिए अनिवार्य हो जाती हैं। यानी आप एक दूसरे को देखकर गुर्रा सकते हैं, लेकिन आप उनको खा नहीं सकते, एक दूसरे को आप समाप्त नहीं कर सकते।
जी।
तो जहां पर विसंगति को संगति में स्थापित करने की अवधारणा हो जिस चेतना के सामने, वह चेतना शिव चेतना कहलाती है, यानी कल्याणकारी चेतना कहलाती है। तो ऐसे ही अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल ये आम आदमी का रूप है देवाधिदेव महादेव का, कि आपको कुछ नहीं करना, एक लोटा आपने जल उनके ऊपर ढार दिया आस्था के साथ, तो आप देखेंगे वो उसी में प्रसन्न है।
जी।
आपने कहा कि बेलपत्र चढ़ाना है, बेलपत्र चढ़ा दीजिए, वो उसी में आनंदित हो जाते हैं। उनके लिए कहीं किसी किस्म की, आप रास्ते चलते हुए अगर आपने सिर्फ प्रणाम ही कर लिया उनकी तरफ, तो वो बिल्कुल इस मुद्रा में बैठे हैं कि घन घन भोलेनाथ तुम्हारे कौड़ी नहीं खजाने में, और तीन लोक बस्ती में बसाए स्वयं बसे वीराने में। तो सब कुछ लुटाकर वो तो बनाने में विश्वास रखते हैं, वो स्वयं बनने में विश्वास नहीं रखते हैं। तो जैसा कि हमने आपसे कहा कि तमाम विसंगतियां जिनकी उपस्थिति में, जिनके सानिध्य में संगति में रूपांतरित हो जाएं, वह शिव है, देवाधिदेव महादेव हैं। इसलिए अब देखें, अगर आप समुद्र मंथन की जब हम बात करते हैं तो अमृत के लिए हुआ था समुद्र मंथन, लेकिन अमृत सबसे अंत में निकला। सबसे पहले जो हलाहल विष निकला, जो पूरे जगत को, जिसे हम कालकूट विष के नाम से उल्लिखित है हमारे शास्त्रों में, तो उस कालकूट विष से, विष से जिसमें समस्त विश्व का सर्वनाश होने की संभावना है, तब आ, आप देवाधिदेव महादेव का स्मरण किया गया समस्त देवों के द्वारा, समस्त दानवों के द्वारा कि आप आएं और ये जो विसंगति है हमारे जीवन की, इसको आप सहर्ष स्वीकार करें। और वो आते हैं और उस कालकूट विष को वो अपने कंठ में धारण कर लेते हैं, ना वो उसे अंदर ले जाते हैं और ना वो बाहर फेंकते हैं, और वो नीलकंठ के तौर पे जगत में जाने जाते हैं। तो कहने का अर्थ ये है कि जो विष को भी अपने कंठ में स्थापित करके उसे भी आभूषण के तौर पे बना दें कि जो मृत्यु का कारक हो सकता है, वह भी वहां पे आभूषण बन के, और आपको लगता है कि जैसे उन्होंने श्रृंगार किया हुआ है, तो वो मृत्यु को भी श्रृंगार बनाने की अद्भुत क्षमता वाला उनका चरित्र है या उनकी सामर्थ्य है। तो मुझे लगता है कि ये चीज़ें कहने की नहीं है, ये चीज़ें तो करने की हैं। तो एक बार आ, करके देखें और करके देखें, मांग के देखें, तो आपकी मांग जो होती, फिर अगर शिव के दरबार में मांग रहे हैं तो फिर आपका संकल्प जो होता है फिर वो शिव का संकल्प हो जाता है। और जब शिव का संकल्प होता है तो वह सिर्फ आपके लिए कल्याणकारी नहीं होता, समस्त जगत के लिए कल्याणकारी हो जाता है।
क्योंकि आपकी साहित्य की एक छवि अलग देखने को मिलती है, पुस्तकें लिखी, साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला, ऐसे अभिनेता तो विरले ही, मुझे तो याद भी नहीं है कि ऐसा किसी के साथ हुआ हो कि अभिनय के क्षेत्र में रहते हुए लेखन का कार्य भी कर रहे हो। आप आध्यात्मिक क्षेत्र में भी काफ़ी रुचि भी रखते हैं और बहुत एक्टिव भी रहते हैं। बहुत से लोगों के जहन में ये भी आता है कि क्या Ashutosh Rana जी अब पूरी तरह से आध्यात्मिक जीवन की तरफ जा रहे हैं या उनका जो मुख्य कार्य, वैसे मैं निजी तौर पर मेरा मानना है कि हम सब कहीं ना कहीं अध्यात्म में रुचि रखते हैं, आध्यात्मिकता हमारे जीवन का एक अंतिम लक्ष्य हो सकता है सभी के लिए। लेकिन क्या आपको लगता है कि आपके व्यक्तित्व का ये पहलू आपके अभिनय और दूसरे व्यावसायिक पहलुओं पर ज़्यादा हावी है?
देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं अपने परम पूज्य गुरुदेव दत्ता जी के संपर्क में 1984 में आया था। और मेरी फिल्म की यात्रा कब शुरू हुई? मेरी आध्यात्मिक यात्रा तो चौरासी से शुरू हो गई। सिनेमा की यात्रा कब शुरू हुई? जब दुश्मन आई उन्नीस सौ अंठानवे में, मतलब चौदह वर्ष बाद। और अभी हाल ही में हम जो इंटरव्यू दे रहे हैं तो 25 जनवरी को पठान, जो भारतवर्ष की सबसे super duper hit film release हुई है, उसमें मैंने अभिनय किया है। तो कहने का अर्थ ये है कि आध्यात्मिकता जो होती है वो आपको पहले से अधिक सजग करती है, क्योंकि वो आपकी जड़ है। तो जड़ अगर पुष्ट रहती है तो उससे निकलने वाले जो वृक्ष होते हैं, जो फल होते हैं, वो भी निश्चित रूप से पुष्ट ही नहीं, स्वादिष्ट भी होंगे। तो इसको इस दृष्टिकोण से देखना, हमारे जितने भी अवतार रहे हैं अगर आप देखें, सब गृहस्थ हैं। उन्होंने किसी ने भी जगत से पलायन नहीं किया, उन्होंने जगत के निर्धारित कर्तव्यों का पालन किया है। तो हमारी आध्यात्मिकता पलायन नहीं सिखाती है, हमारी आध्यात्मिकता जीवन के अंदर जीवन के समस्त कर्तव्यों का पालन करना सिखाती है। तो मेरा ये मानना है कि मैं अपने हिस्से के भाग्य क्या है, अपने भाग में आने वाला समय, मतलब अपने हिस्से का समय आप अपनी मर्जी के मुताबिक जी सकें, वही भाग्य कहलाता है। तो आध्यात्मिकता आपको आपके हिस्से के समय को, आपके भाग के समय को अपनी मर्जी के मुताबिक जीने की प्रेरणा देती है और बहुत अच्छे से जीने की प्रेरणा देती है। तो इसका संबंध बिल्कुल भी ये नहीं है कि आप प्रवचन दे के, क्योंकि आप जब किसी ऊंचाई पर बैठते हैं तो ऊंचाई पर खड़े होकर और, और लोग सुनने वाले लोग अगर नीचे हों तो ऊंचाई पे खड़े होकर संदेश दिया जा सकता है।
लेकिन संवाद स्थापित करने के लिए आपको समान धरातल के ऊपर खड़े होना पड़ता है। तो मैं शुरू से समान धरातल पे खड़े रहने वाला आदमी हूँ और मेरा अपना ये मानना है कि संदेश नहीं, हम सबको कहीं ना कहीं संवाद की आवश्यकता है। संदेश तो हमें रोज़ मिलते रहते हैं, लेकिन आवश्यक नहीं है कि वो संदेश कम्युनिकेट तो हो जाएगा, लेकिन क्या कनेक्ट कर पाएगा? तो मेरा विश्वास सिर्फ कम्युनिकेट करने में नहीं है, मेरा विश्वास कनेक्ट करने में है। और कनेक्ट करने के लिए सबसे प्राथमिक आवश्यकता होती है कि मैं प्रवीण से तब कनेक्ट हो पाऊंगा जब आशुतोष अपने आप से कनेक्टेड है। तो अपने आप से कनेक्ट होने के लिए आप जिसको आप Spirituality हम और आप नाम दे देते हैं या आध्यात्म नाम दे देते हैं, तो ये सिर्फ खुद से खुद का कनेक्शन है। और जब आप अपने आप से कनेक्टेड हैं तो निश्चित रूप से अपने हिस्से में आने वाले समस्त जगत से आप कनेक्ट ही होंगे। तो मेरा विश्वास, मेरी आध्यात्मिकता कनेक्टिविटी की आध्यात्मिकता है, चाहे वो सिनेमा हो, चाहे वो Panchtantra One नाम का जो हमारा अपना यूट्यूब Channel है वो हो, चाहे राम राज्य नाम की हमारी किताब हो जो हमारी मनोभूमि से निकल के आई, चाहे मौन मुस्कान की मार नाम का हमारा व्यंग संग्रह हो, या आने वाली मेरी और दो तीन किताबें जिनके ऊपर मैं अभी काम कर रहा हूँ, चाहे वो हो। तो ये सिर्फ और सिर्फ कम्युनिकेट करने के लिए नहीं है, ये कनेक्ट करने के लिए है।
एक अंतिम प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आध्यात्मिकता के बहुत सारे मायने होते हैं, इस पे बड़ी लंबी और गहन चर्चा हो सकती है, लेकिन आज आध्यात्मिकता का एक चेहरा जो है वो चमत्कारों के इर्द गिर्द भी दिखता है। तो क्या आप इस विषय में कुछ कहना चाहेंगे, क्योंकि हाल के दिनों में ये बहुत ही एक चिंताजनक विषय भी रहा, विवाद का विषय भी रहा, चर्चा का विषय भी रहा, और लोगों के लिए जागरूकता के साथ-साथ आस्था उनकी जो चल रही है वो सही दिशा में है नहीं है, इस प्रश्न के उत्तर का समय भी रहा। आपको क्या लगता है कि आज के दौर में ये जो नई नई बहस आध्यात्मिकता चमत्कारों को लेकर शुरू हुई है, पांडालों को लेकर शुरू हुई है, इस पर आपके विचार क्या हैं?
देखिए, मेरा अपना ये मानना है कि जब अप्रत्याशित हमारी सीमित दृष्टि के सामने जब असीमित दृश्य आ जाता है तो चमत्कार की श्रेणी में आता है। हम एक पूर्ण चंद्र को कहते हैं कि पूर्णिमा की रात में हमको पूरा चांद दिखाई देता है, लेकिन क्या वो पूरा चांद है? वो उस पूरे चांद का 25% है। जैसे आप किसी फुटबॉल को पानी के अंदर डुबा दें तो आपको कितना हिस्सा दिखाई देगा? आपको सिर्फ 25% हिस्सा दिखाई देता है, बाकी 75% हिस्सा जो है वो आपको दिखाई नहीं दे रहा है। तो जो दिखाई नहीं दे रहा है इसका ये मतलब नहीं है कि वह उस जगत में मौजूद नहीं है।
जी।
तो लेकिन हमारी दृष्टि जो होती है वो सीमित दृष्टि होती है। तो जैसे ही सीमित दृष्टि के सामने कोई असीमित दृश्य आता है तो हमको चमत्कार लगने लगता है। लेकिन मेरा अपना ये मानना है कि हम और आप बैठ के एक दूसरे के साथ बात कर रहे हैं, ये चमत्कार है। नंगी आंख से ना दिखाई देने वाले एक स्पर्म का जो डेवलपमेंट होता है, ये अपने आप में मेस्मराइजिंग है, चमत्कार है कि कोई छः फीट का हो गया, कोई साढ़े पाँच फीट का हो गया, कोई दो फुट का ही रह गया। ये हम और आप एक आंख से देखते, हमारे सबके पास आंख, ये जो आंख देख, आंख जिसको हम कहते हैं, ये देखने वाला यंत्र है, लेकिन सबकी दृष्टि अलग अलग है, सभी को एक दृश्य अलग अलग दिखाई देता है। तो ये अपने आप में चमत्कार की श्रेणी में आता है। आप जिस आंख से दुनिया देख सकते हैं, क्या वो जो दुनिया देखने वाली आंख है उसको आप देख सकते हैं? ये भी एक चमत्कार की बात है। तो चाहे विज्ञान,
पर ये चमत्कार और बाबाओं का जो चमत्कार है या पंडालों में जो चमत्कार है वो क्या समान है या उस पर आपका अलग कोई दृष्टिकोण है?
देखिए, हम और आप चमत्कारों की बात कर रहे हैं और मेरा ये मानना है कि परम ब्रह्म परमात्मा की जो सृष्टि है, उस सृष्टि में चाहे तंत्र हो, मंत्र हो, यंत्र हो, विज्ञान में भी ये तीनों चीज़ें होती हैं, तंत्र, मंत्र, यंत्र। मंत्र क्या हो गया? विज्ञान की दृष्टि से अगर देखेंगे तो फॉर्मूला हो गया, मेथड हो गई। यंत्र क्या हो गया? बोले मशीन हो गई। और तंत्र क्या हो गया? बोले मैकेनिज्म हो गया। तो आपके मंत्र, यंत्र और तंत्र की व्यवस्था हो गई। अब धर्म की दृष्टि से भी चले जाएं अगर आप, तो आपको वहां पर भी मंत्र, यंत्र और तंत्र, ये तमाम चीज़ें मिल जाएंगी। तो तात्पर्य ये है कि मंत्र, तंत्र, यंत्र हम लोगों के पास अपनी इतनी सीमित दृष्टि होती है कि आ, हम अपनी अपनी रुचि के हिसाब से हमको जहाँ रस मिलता है हम वहाँ चले जाते हैं। तो किसी अन्य के रस पर आप प्रश्न चिन्ह लगाएं तो मुझे लगता है कि मैं ये अनाधिकृत और अनीतिपूर्ण चेष्टा होगी। मेरा अपना ये मानना है कि सबकी अपनी अपनी रसना है, सबका अपना अपना स्वाद है, लेकिन जहाँ पे भी रहो, जैसे भी रहो, संसार में अगर आप आपके अंदर निष्ठा परम आवश्यक होती है। जहाँ भी रहें निष्ठापूर्वक रहें, क्योंकि निष्ठा ही है जो आपको अपने इष्ट के प्रति निष्ठा ही आपको अनिष्ट अनिष्ट से बचाती हुई आपको आपके अभिष्ट की सिद्धि का कारण होती है। तो निष्ठा अगर आपके अंदर है किसी भी किस्म की, किसी भी व्यक्ति के लिए, उससे ना डिगें, उससे ना चुकें। क्यों? मेरा अपना अनुभव मेरे गुरु के बारे में यह है कि गुरु कृपा सफलता की गारंटी नहीं देती, वो आपको सुख की गारंटी देती है। गुरु जो होते हैं वो आपका प्रिय नहीं करते हैं, गुरु जो होते हैं वो आपका हितकर करते हैं। तो मैं इसको इस दृष्टि से देखता हूँ। बाकी जगत किस दृष्टि से देखता है, सबकी अब जिसकी जैसी दृष्टि उसकी वैसी सृष्टि। तो मैं ये कहूँ कि मैं, मेरा अपना जीवन मेरे अपने अनुभव पर आधारित है, वैसे ही प्रवीण का जीवन भी प्रवीण के अनुभव पर आधारित है। लेकिन जहाँ भी जाएं खुली आंखों से जाएं, क्योंकि कोई भी रिश्ता बनाने के पहले आपको पूरी आंखें खुली रखनी चाहिए, और जब रिश्ता बन जाए तो आपको आधी आंखें बंद कर लेनी चाहिए। ऐसा हम जैसे सामान्य गृहस्थों का मानना है, सोचना है, अगर हम और आप जीवन में। लेकिन गुरु जो हैं वो आपको आपसे ही कनेक्ट करते हैं। गुरु जो होते हैं वो अनुयायी नहीं बनाते हैं। जैसे नायक जो होता है, नायक के संपर्क में आके आप स्वयं नायक होते हैं, लेकिन नेता के संपर्क में आके आप आ, उसके समर्थक या फॉलोअर हो जाते हैं।
जी।
तो परमात्मा श्री राम नायक थे, उनके संपर्क में आने के बाद वो सुग्रीव जो भागते हुए घूम रहे थे बाली के डर से, वो नायक हो गए। वो अंगद जो उस बाली के पुत्र थे वो नायक हो गए। वो परम पूज्य हनुमान जी महाराज जो सुग्रीव के मंत्री थे, लेकिन परमात्मा श्री राम के संपर्क में आने के पहले उनको अपनी ही शक्ति विस्मृत थी और वो सुग्रीव के साथ ऋष्यमूक पर्वत पर रह रहे थे। लेकिन जैसे ही परमात्मा श्री राम के संपर्क में आए, उनकी विस्मृति स्मृति में रूपांतरित हो गई, उनकी जो कुछ भी था। और फिर उनके लिए वो सौ योजन समुद्र और सोने की लंका भी फिर वो बहुत नगण्य सी लगने लगी।
जी।
तो जब आप नायक के संपर्क में आते हैं तब वो आपको नायक के रूप में रूपांतरित करते हैं।
हम्म, हम्म।
ऐसे ही जब आप किसी सदगुरु के संपर्क में आते हैं, कोई आपको समर्थवान गुरु मिलता है, तब फिर आप, आपके अंदर वो गुरुता का भाव अपने आप आ जाता है। फिर वो आपके अंदर लघुता, वैसी वाली लघुता नहीं रहती। लघुता से मतलब जब गुरुता, जैसे ही जब गुरुता बढ़ती है तो आपका अहंकार लघु होता जाता है।
जी।
उस लघुता की मैं बात कर रहा हूँ कि गुरुता के बढ़ते साथ ही फिर आपका छोटी छोटी बातों के ऊपर, बड़ी बड़ी बातों के ऊपर आपका अहंकार नष्ट नहीं होता। फिर हम और आप जब सदगुरु की कृपा होती है तो फिर हम और आप आ, तोड़ने की नहीं, फिर हम और आप जोड़ने की दिशा में बढ़ जाते हैं।
जी।
तब तब हम और आप जब किसी सदगुरु की कृपा होती है तब हम अलगाव की नहीं, तब हम और आप लगाव के मार्ग का अनुसरण करने लगते हैं। तब फिर हम देवाधिदेव महादेव की प्रलयंकारी स्थिति की नहीं, उनकी लयकारी स्थिति की हम बात करने लगते हैं। तो मेरा अपना यही मानना है।
मैं पूरा विश्वास रखता हूं इस बात का कि आप लोग इस तरह की आध्यात्मिक चर्चा को बहुत सुनना चाहते हैं और Ashutosh Rana जी जब बोलते हैं तो मैं देखता हूं कि सोशल मीडिया पर काफ़ी चीज़ें उनकी वायरल होती है, छोटी-छोटी क्लिप्स, चाहे वो साहित्य पर हो या ऐसी आध्यात्मिक चर्चा हो।
तो बधाई सबसे पहले तो आपको, क्योंकि जो आप प्रयास कर रहे हैं, मुझे लगता है कि ये बातें बेशक इंटरव्यू में उतना समय नहीं मिलता है, सीमित समय था, लेकिन मुझे लगता है रेगुलर अब आप लोगों से ये सारी बातचीत करने वाले हैं या इस तरह की बातें सुनने को मिलेंगी।
नहीं, मैं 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 चाहता हूं कि ये जो चर्चा हुई है इसे Panchtantra One के ऊपर भी आप, आपका जो Amar Ujala है इसको Panchtantra One पर मैं शेयर करना चाहूँगा अपने लोगों के साथ।
<laughs> जी जी
और मुझे लगता है कि आप या आपका संस्थान इसमें कोई वैधानिक अड़ंगा नहीं डालेगा, क्योंकि ये परस्पर आदान प्रदान का ही विषय है।
जी, और मैं भी Amar Ujala के तमाम दर्शकों से वादा करता हूं कि इनका जो shiv tandav stotram है वो आप सारे दर्शकों को सुनने को मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद आशुतोष जी आपका इस बातचीत के लिए, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके।
लेकिन ये तय रहा ना, है ना कि ये Panchtantra One पे भी जाएगा।
ये तय रहा, डी, डील इज डील। जी, और ये Amar Ujala पर आपको tandav stotra सुनने को मिलेगा। धन्यवाद।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।